नमस्कार साथियों, आज आपको भारत में पाई जाने वाली मिट्टी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न करवाते हैं। भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? बताओ, सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? जल्दी जल्दी से आंसर बताइएगा। तो याद रखना, जो सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी होती है उसे जलोढ़ मृदा कहते हैं। क्या कहते हैं? जलोढ़ मृदा। आज के जितने भी क्वेश्चन होंगे ये आपके कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे हुए हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं? बताओ, भारत में कुल कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं? तो याद रखना, भारत में कुल आठ प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? बताओ, सर्वाधिक क्षेत्र पर पूछ रहे हैं तो याद रखना जलोढ़ मिट्टी जो है वो सर्वाधिक क्षेत्र पर इसका विस्तार है। भारत का कौन सा क्षेत्र मृदा अपरदन से अत्यधिक प्रभावित है? बताओ, कौन सा क्षेत्र मृदा अपरदन से अत्यधिक प्रभावित है? तो याद रखना जो चंबल घाटी है, चंबल घाटी जो है वो मृदा अपरदन से अत्यधिक प्रभावित है। लैटेराइट मिट्टी कहाँ मिलती है? बताओ, जो लैटेराइट मिट्टी है ये कहाँ मिलती है? तो याद रखना मालाबार तट जो है वहाँ पे लैटेराइट मिट्टी पाई जाती है। किस मिट्टी को लावा मिट्टी के नाम से जाना जाते हैं? बताओ भाई, वो कौन सी मिट्टी है जिसे लावा मिट्टी के नाम से जाना जाता है? जल्दी जल्दी से आंसर बताते रहो। तो याद रखना वो काली मिट्टी है। कौन सी मिट्टी है? काली मिट्टी है। किस मिट्टी को रायपुर मिट्टी के नाम से जाते हैं? बताओ भाई, जो रायपुर मिट्टी है इसका दूसरा नाम क्या है? तो याद रखना रायपुर मिट्टी को काली मिट्टी कहते हैं। क्या कहते हैं? काली मिट्टी। आप ऐसे भी कह सकते हो कि काली मिट्टी को रायपुर मिट्टी भी कहते हैं। किस मिट्टी का निर्माण बेसाल्ट लावा के अप, अपक्षय के कारण हुआ है? चलिए जल्दी जल्दी बताइए। तो याद रखना जो रेगुर मिट्टी है उसका जो निर्माण है बेसाल्ट लावा के अपक्षय होने के कारण हुआ है। क्षेत्रफल के आधार पर भारत की मिट्टियों का सही अवरोही क्रम क्या है? क्षेत्रफल के आधार पर पूछ रहे तो याद रखना सबसे अधिक जलोढ़ है, फिर लाल है, फिर काली है, फिर लैटेराइट है। तटीय मैदानों और उत्तर भारत के मैदानों में उत्कृष्ट मृदा कौन सी है? बताओ, तटीय मैदान और उत्तर भारत के बारे में पूछ रहे हैं तो याद रखना यह है जलोढ़ मृदा। कौन सी है? जलोढ़ मृदा। नवीन जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जानते हैं? बताओ, जो नवीन जलोढ़ मिट्टी है इसका दूसरा नाम क्या है? तो याद रखना इसे खादर के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? खादर के नाम से जानते हैं। कहते हैं तब तक अपने काम पर काम करें जब तक कि आप सफल नहीं हो जाते हैं। तो अपने काम को रोके नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा चलाएं। पुरानी जलोढ़ मृदा को किस नाम से जानते हैं? बताओ, पुरानी जो जलोढ़ मृदा है उसे बांगर के नाम से जानते हैं। काली मिट्टी सर्वाधिक किस राज्य में पाई जाती है? बताओ, जो काली मिट्टी है ये सर्वाधिक किस राज्य में पाई जाती है? तो महाराष्ट्र में सर्वाधिक काली मिट्टी पाई जाती है। आप सभी लोग अच्छे से याद रखना।
लैटेराइट मिट्टी का जो लाल रंग है ये किसकी उपस्थिति के कारण होता है? बताओ भाई, लैटेराइट मिट्टी में जो लाल रंग होता है वो किसके कारण होता है? तो याद रखना लौह ऑक्साइड के कारण होता है, लौह ऑक्साइड। देश की किस मिट्टी को स्वतः जुताई मिट्टी कहा जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। स्वतः जुताई मिट्टी याद रखना काली मिट्टी को कहते हैं। किसको कहते हैं? काली मिट्टी को। आगे बढ़ते हैं। गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी, जो पुरानी कछारी मिट्टी है ना, इसको क्या कहते हैं? बताओ भाई, इसका दूसरा नाम क्या है? तो इसको हम लोग बांगर मिट्टी के नाम से भी जानते हैं। किससे जानते हैं? बांगर के नाम से भी जानते हैं। सामान्य फसलें उगाने के लिए उर्वरक भूमि का पीएच मान कितना होना आवश्यक है? बताओ, जो सामान्य फसलें हैं उनको उगाने के लिए उर्वरक भूमि का पीएच मान कितना होना चाहिए? तो याद रखना छः से सात के बीच में होना चाहिए। काली मिट्टी का काला रंग किसके कारण होता है? अभी आपने लाल मिट्टी का लाल रंग देखा था, अब देखिएगा काली मिट्टी का काला रंग। तो याद रखिएगा टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट के कारण होता है। कौन सी फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? बताओ वो कौन सी फसल है जो मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? तो याद रखना वो मटर है। कौन सी है? मटर। और मटर तो आपने खाई होगी, हरी मटर, सफ़ेद मटर, इस तरह जो भी है वो। भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए कौन सी फसल उगाई जाती है? चलो बताओ, भूमि की उर्वरता बढ़ जाए इसके लिए उड़द की फसल उगाई जाती है। आगे बढ़ते हैं। कौन सी मिट्टी कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त है? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया हुआ है, बड़ा महत्वपूर्ण है। कपास की कपास की खेती के लिए काली मिट्टी आवश्यक है, याद रखिएगा, कपास की खेती के लिए काली मिट्टी आवश्यक है। पश्चिम राजस्थान की मिट्टी में किसकी मात्रा अधिक होती है? बताओ, जो पश्चिमी राजस्थान है वहाँ की मिट्टी में किसकी मात्रा अधिक होती है? याद रखना कैल्शियम की, कैल्शियम की मात्रा वहाँ अधिक होती है। बताइए लावा मिट्टी कहाँ पाई जाती है? बताओ भाई, लावा मिट्टी कहाँ पाई जाती है? तो मालवा का जो पठार है, याद रखना वहाँ लावा मिट्टी पाई जाती है। कहते हैं अगर आपको सूरज की तरह जलना है तो रोज उगना पड़ेगा। तो बिल्कुल अपने काम को यथा समय करने में किसी प्रकार का संकोच नहीं करें, आप निरंतर अपने काम को चलाएं। किस मृदा को सिंचाई की कम आवश्यकता होती है क्योंकि यह नमी रोक लेती है? तो वो है काली मिट्टी। कौन सी मिट्टी प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम क्षेत्र पर विस्तृत है, यानी प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम पाई जाती है? तो याद रखना वो है काली मिट्टी। कौन सी मिट्टी है? काली मिट्टी। अंतर्राष्ट्रीय मृदा दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? बताओ भाई, अंतर्राष्ट्रीय मृदा दिवस पूछ रहे हैं, ये कब मनाते हैं? तो याद रखना पाँच दिसंबर को। कब मनाते हैं? पाँच दिसंबर को।
पौधों को सबसे अधिक पानी किस मिट्टी से मिलता है? बताओ पौधों को सबसे अधिक पानी जो है किस मिट्टी से मिलता है, बताइए। तो याद रखना जो चिकनी मिट्टी है वो वहाँ से पानी सबसे अधिक मिलता है पौधों को। रेगुर मृदा किस कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? बताओ जो रेगुर मृदा है ये किस कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो याद रखना कपास के लिए। किसके लिए? कपास के लिए। रेगुर मृदा को अभी हमने आपको बताया है कि काली मिट्टी भी कहते हैं। कौन सी मिट्टी चाय बागानों के लिए उपयुक्त होती है? बताओ चाय बागानों के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? तो याद रखना अम्लीय होना चाहिए, जैसे लैटेराइट मिट्टी है, है ना, तो ये चाय बागानों के लिए अत्यधिक उपयुक्त है। भारत में लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल किस राज्य में है? बताओ लवणीय मृदा ये सर्वाधिक क्षेत्रफल किस राज्य में है? याद रखना गुजरात में है। किस में है ये? गुजरात में। भारत में सर्वाधिक क्षारीय क्षेत्र कहाँ पाया जाता है? बताओ जो क्षारीय क्षेत्र है, क्षारीय मिट्टी है, ये सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है? याद रखना ये उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। चलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।